हेलो, आज हम डिस्कस करेंगे nervous system of Nereis, Nereis के nervous system के बारे में। तो nervous system को जानने से पहले थोड़ा सा Nereis का मार्फोलॉजी जान लेंगे। जो Nereis होता है उसको clamworm कहते हैं और ये जो Nereis होते हैं वो मेराइन ऑर्गेनिज्म है। ये पानी में रहते हैं और बरो बना के रहते हैं, सुरंग में रहते हैं। जब ब्रीडिंग सीजन आता है तो वो बरो से बाहर आ जाते हैं। उस कंडीशन में जब ये बरो से बाहर आते हैं तब उसको हेटेरोनेरिस कहा जाता है। जो Nereis का बॉडी होता है वो हेड, ट्रंक और पैरापोडिया में डिवाइड होता है। जो Nereis का कलर होता है वो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म के अनुसार डिफरेंट डिफरेंट होता है। जैसा कि हम लोगों को बीएससी के केस में Nereis वायरस को पढ़ना है, Nereis वायरस को पढ़ना है, तो इसका जो कलर होता है वो स्लिट ब्लू कलर का होता है। अब आते हैं nervous system of Nereis. Nereis has a well developed nervous system. It is divided into the central, peripheral, visceral nervous system. Nereis के पास जो nervous system होता है वो वेल डेवलप्ड होता है और तीन भागों में सेंट्रल, पेरिफेरल और विसरल, विसरल पार्ट में डिवाइड होता है। तो पहला हम लोग देखेंगे central nervous system. Central nervous system क्या होते हैं, कैसे होते हैं, उसको देखेंगे। Central nervous system, the brain is a large bilobed mass called cerebral ganglion. जो ब्रेन होता है वो लार्ज होता है, बाइलोब्ड होता है, मीन्स कि जो लोब होंगे वो दो होंगे। जब नंबर इस टाइप से दो हो जाएंगे तो उसको बाइलोब्ड कहा जाता है। तो उनका ब्रेन जो होगा वो लार्ज होगा, बाइलोब्ड होगा और उसको क्या कहेंगे, सेरेब्रल गैंग्लियन कहेंगे। Which is located dorsally in the prostomium. जो कि जो प्रोस्टोमियम रीजन होता है Nereis के हेड में, प्रोस्टोमियम और पेरिस्टोमियम जो रीजन होता है, तो ये जो ब्रेन होता है वो प्रोस्टोमियम रीजन पे लोकेटेड रहता है। It is it consist of nerve cells surrounding by a mass of nerve fibres. ये नर्व सेल को इसमें नर्व सेल्स होते हैं जो कि मास फाइबर से, नर्व सेल, नर्व फाइबर से घिरे हुए होते हैं। In the brain three in the brain sorry in the brain there are three centers are mainly present. जो ब्रेन होता है उनमें तीन सेंटर्स प्रेजेंट होंगे, anterior eye center, middle center and posterior center. Anterior eye center जो होगा जहाँ पे आईज रहते हैं अपर पार्ट में, यहाँ पे देखिए ये जो पार्ट है ये आईज है, एंटेरियर आईज, फिर मिडल सेंटर और पोस्टेरियर सेंटर। तो in the middle centre, In the middle center bear a pair of small lobe called corpora pedunculata. जो मिडल सेंटर का पार्ट होता है वो छोटा, उनका जो लोब होता है वो छोटे लोब्स को बियर करते हैं और उसी को कार्पोरा पेंडिकुलेटा कहते हैं। This subpharyngeal ganglion formed by the fusion of two pair of ganglion of the ventral nerve cord lies ventrally below the pharynx. जो सब फेरेंजियल गैंग्लियन होता है इनकी Nervous system में, वो जब नर्व वेंट्रल नर्व कार्ड, दो वेंट्रल नर्व कार्ड एक दूसरे से फ्यूज करते हैं तो वो ये सब फेरेंजियल गैंग्लियन बनते हैं जो कि फेरेंक्स के नीचे प्रेजेंट होते हैं। The brain is connected with the subpharyngeal ganglion by a pair of short nerve strand. जो ब्रेन होता है वो सब फेरेंजियल गैंग्लियन से कनेक्ट होता है कठोर नर्व स्ट्रैंड के थ्रू। कठोर नर्व स्ट्रैंड के द्वारा ये जो ब्रेन होता है ये सब फेरेंजियल गैंग्लियन से कनेक्ट होता है और ये जो सब फेरेंजियल गैंग्लियन होते हैं वो वेंट्रल नर्व कार्ड, जब दो वेंट्रल नर्व कार्ड फ्यूज करते हैं तब सब फेरेंजियल गैंग्लियन बनते हैं। These are called circumpharyngeal connectives. और ये जो नर्व स्ट्रैंड होता है जिससे कि ब्रेन कनेक्ट होता है सर्कमफेरेंजियल गैंग्लियन से, उसको सर्कमफेरेंजियल कनेक्टिव्स कहते हैं। The ventral nerve cord runs posteriorly from the subpharyngeal ganglion throughout the body. जो वेंट्रल नर्व कार्ड होता है वो रन्स करता है पोस्टीरियरली सब फेरेंजियल गैंग्लियन से out of the body along the mid ventral lines, mid ventral lines तक, just below the ventral blood vessel. जो कि ये जो मिड वेंट्रल लाइंस जो होता है वो वेंट्रल वेसल के नीचे प्रेजेंट रहता है। नोट में क्या है, fibres impulse travels very fast. जो इनका फाइबर इम्पल्स होता है वो बहुत तेज़ी से ट्रेवल्स करता है, about twenty C M in hundred of a second as against twenty C M in ten second in case of usual ventral nerve system. Second है पेरिफेरल Nervous system. ये जो सेकंड पार्ट है, थ्री टाइप्स का था nervous system, central, peripheral and visceral. तो ये सेकंड है। It consist of nerve connected, it consist of nerves connected to the brain circumpharyngeal connectives. ये इनका जो नर्व्स होता है वो कनेक्ट होता है ब्रेन सर्कमफेरेंजियल कनेक्टिव से एंड सेगमेंटल गैंग्लियन से of the ventral nerve cord. Ventral nerve cord के ब्रेन सर्कमफेरेंजियल कनेक्टिव से और सेगमेंटल गैंग्लियन से ये कनेक्टेड होते हैं। The brain gives out the following parts. पहला, from its anterior centre a pair of short nerve to prostomial palp. Second है फ्रॉम इट्स, इसके मिडल सेंटर से क्या हो गया, two pair of short nerve to eyes and a pair of nerve to the prostomial tentacles. Third is from the posterior center a pair of slender nerves to the nuchal organ. यहाँ पे देखेंगे हम लोग, ये न, एक पेयर है नर्व प्रोस्टोमियल टेंटिकल से, ये पल्प नर्व है, और यहाँ पे ये जो स्ट्रक्चर है इसको nerve to the nuchal organ, यही बताया जा रहा है कि ये मिडल पार्ट जो है वो nuchal nerve to the nuchal organ है, ठीक है, पोस्टेरियर सेंटर पे। फिर थर्ड नंबर पे आएंगे visceral nervous system. It consist of a network of fine and few ganglions supplying the dorsal and ventral walls होंगे, उनसे डॉर्सल और वेंट्रल नेटवर्क्स कनेक्ट होंगे। Note, Nereis has slight slight power of learning including feeding its way and avoiding unpleasant stimuli. यहाँ पे बताया जा रहा है जो Nereis होता है, जैसे कि पहले ही बता दिया गया कि उनके पास वेल डेवलप्ड Nervous system होते हैं, तो उनके पास पावर होता है लर्न करने का, जो कि इंक्लूड करता है फीडिंग इट्स अवॉइडिंग, मतलब क्या उन्हें अवॉइड करना है अनप्लीजेंट स्टिमुली, उद्दीपन को। हाउएवर, फिर यहाँ पे बताया जा रहा है कि जब कभी when the brain is removed, जब Nereis के ब्रेन को रिमूव कर दिया जाएगा, the ability to retain learned behaviour is greatly reduce. तो उनका जो लर्निंग का एबिलिटी है, बिहेवियरल लर्निंग का जो एबिलिटी है वो रिड्यूस हो जाएगा जब भी Nereis के ब्रेन को रिमूव कर दिया जाएगा। फिर आते हैं सेंस ऑर्गन्स। सेंस ऑर्गन्स क्या होते हैं? जैसे कि हम लोगों में सेंस ऑर्गन्स होते हैं, आइज हो गए, नोज हो गए, ये सब सेंस ऑर्गन में आते हैं। तो ऐसे इनमें भी सेंस ऑर्गन प्रेजेंट रहेंगे। तो इनका सेंस ऑर्गन क्या है? प्रोस्टोमियल टेंटिकल्स। प्रोस्टोमियल टेंटिकल्स, ये मेरा नोट्स है, काफ़ी पुराना नोट्स है। तो यहाँ पे देखिए ये जो, अ, पार्ट निकला हुआ है इस टाइप से, इसको टेंटिकल्स बोला गया। तो प्रोस्टोमियल टेंटिकल्स में क्या होंगे? The ten-, the surface of tentacles bears numerous sensory superior organ, each consisting of 100 photoreceptive cells spirally arranged within the cuticular pit. ये जो प्रोस्टोमियल टेंटिकल्स होते हैं वो बियर्स करते हैं सेंसरी ऑर्गन को। अबाउट 100 फोटोरिसेप्टिव सेल्स भी इनमें प्रेजेंट होंगे, arrange within the cuticular pits. Next है प्रोस्टोमियल पल्प। प्रोस्टोमियल पल्प क्या होंगे? These are also sensory organ. कहा जा रहा है कि ये जो प्रोस्टोमियल पल्प है वो भी सेंसरी ऑर्गन है Nereis के। It serves a lateral leaves. The pulps mostly serve as organ of touch, taste and smell. ये जो प्रोस्टोमियल पल्प होते हैं ये टच के लिए, टेस्ट के लिए और स्मेल के लिए हेल्प में आते हैं। ये लीफ लेटरल लीफ लाइक इनका स्ट्रक्चर होता है। थर्ड है nuchal organ. These organ are serve as smell and chemoreception and also help the worm in detecting prey. ये जो नोचल आर्गन होता है ये स्मेल के लिए, कीमोरिसेप्शन के लिए और वॉर्म को पकड़ने के लिए, शिकार को पकड़ने के लिए ये नोचल आर्गन हेल्प करता है। फोर्थ नंबर इज, फोर्थ नंबर पे है पेरिस्टोमियम सीरी। अब ये पेरिस्टोमियम सीरी क्या होंगे? These are elongated unjointed structure, two pair on each side of the prostomium serving as a tentacles organ. ये जो होंगे अनज्वाइंटेड स्ट्रक्चर होगा, दो पेयर में होंगे ऑफ ईच साइड। जब टेंटिकल्स के दोनों साइड ये प्रेजेंट होंगे। यहाँ पे देखिए ये टेंटिकल्स हैं और यहाँ पे ये जो स्ट्रक्चर, ये टेंटिकल्स के बाद का जो ये स्ट्रक्चर है पेयर में है, लेकिन ये अनज्वाइंटेड है, इसको प्रोस्टो-, प्रोस्टोमियल सीरी कहेंगे, ठीक है। से फाइव नंबर पे है eyes. The dorsal surface of prostomial bears four simple black eyes. इनके पास चार सिंपल ब्लैक आइज होते हैं। Each eyes is cup like structure. जो प्रत्येक इनका आइज होता है सभी का स्ट्रक्चर जो होता है वो कप लाइक होता है विद द पिगमेंट वाल, और उनमें पिगमेंट वाल होते हैं। Consist of radially arrange tall narrow and light receptive retinal cell, जो कि टाल नैरो और लाइट रिसेप्टिव रेटिनल सेल से बने होते हैं। Each retinal cell divisible into three part, और जो रेटिनल सेल होता है वो तीन पार्ट में डिविजिबल होते हैं। पहला an outer nucleated part drawn out to nerve fibre to optical fibre, drawn out into nerve fibre to optical fibre. जो आउटर न्यूक्लिएटेड पार्ट होता है वो नर्व फाइबर से ऑप्टिकल नेटवर्क ऑप्टिकल नर्व में रहेंगे। Second is a highly pigmented pigmented middle part, जो इनका मिडल पार्ट होगा वो पिगमेंटेड होगा, कलरफुल होगा। Third is an inner part forming a transparent cuticular rod of the hyaline layer. जो इनर पार्ट होगा वो फॉर्म करेगा transparent cuticular rod like structure of hyaline layer. Star में देखते हैं, स्टार या फिर आप इसको नोट करके भी लिख सकते हैं। The cup is filled with gelatinous substance forming a lens. जो कप होगा वो जिलेटिनस सबस्टेंस से भरा होगा जो कि लेंस का फॉर्मेशन करेगा। लेंस भी बनता है तभी तो जो इमेजेस होते हैं वो बनते हैं हमारे आइज में। तो ये जो स्ट्रक्चर है वो वीएस है, Nereis के एंटायर आइज का वीएस है। ये एपिडर्मिस है, ठीक है। उसके बाद ये जो लेयर है उसको क्यूटिकल कहेंगे। ये प्यूपिल है, लेंस है, पिगमेंट है, रेटिनल सेल है और ये जो है ये ऑप्टिकल सेल है जो नर्व सेल से बने हैं। और फिर उसी का आइसोलेटेड रेटिनल सेल का ये डायग्राम है। ये जो पाइपलाइन स्ट्रक्चर है इसको रॉड का नेम दिया गया है। और ये जो डार्क स्ट्रक्चर है ये पिगमेंट है और ये न्यूक्लियस है और ये नर्व फाइबर है। और ये पूरा डायग्राम जो है वो, ये पूरा जो डायग्राम है वो Nereis का Nervous system का डायग्राम है, जहाँ पे पल्प नर्व है, nervous nerve to the dorsal, और ये जो पार्ट है उसको nerve to the nuchal organ, ये जो पार्ट है इसको बोलेंगे nerve to the ventral pharyngeal plexus, और ये जो है सब फेरेंजियल गैंग्लियन है, nerve to the skin and parapodia of the trunk segment. ये जो वैकेंट पार्ट है उसको सेगमेंट गैंग्लियन बोलेंगे। ये नीचे का जो पार्ट है उसको नर्व कार्ड सेगमेंटल नर्व, और इसको ना आई, इसको आई बोलेंगे, और ये जो पार्ट है उसको ऑप्टिकल नर्व बोलेंगे। और ये जो निकला हुआ पार्ट है दोनों इस टाइप से इधर भी निकले हैं इधर भी निकले हैं, तो इसको बोलेंगे nerve to the prostomial tentacles. Prostomial tentacles इसलिए बोलेंगे क्योंकि जो टेंटिकल्स होते हैं वो प्रोस्टोमियल पार्ट में ही प्रेजेंट होते हैं, और ये जो बीच का पार्ट है जो बाइलोब्ड है वो।